गूड मॉर्णिंग स्टूरेंट सावर यू और यू अध्य अध्य होप यू आर ऑल गूड जैसा कि हमने पीछे वाले वर्ण में पड़ा दो वर्णों के शब्द रीडिंग के अकॉर्डिंग आज का हमारा टॉपिक है पहला वर्ण लिखना है मैंने जो वर्ण लिखे है इ ऐसे अनार क्या आता है ऐसे अनार इसे बच्चों को स्वर और वेंजन के बारे में अच्छे से नोलेज हो जाएगी बच्चे अच्छे से पहचान सकेंगे किस से पहले क्या आता है किसके बाद में क्या आता है नेक्स क्या है इसे बड़ी से इक बड़ी से इक हम यहां क्या लिखेंगे छोटी से इमली बड़ी इसे इक से पहले क्या आता है छोटी से इमली क्या आता है छोटी से इमली नेक्स्ट क्या लिखा है मैंने बड़े उसे उन बड़े उसे उन हम यहां क्या लिखेंगे छोटे उसे उल्लो चोटे उसे उल्लो यास नेक्स्ट मैंने यहां लि दिखूँगी ऐ से से ए इड ए से एड आस वैरीगुड यास वैरीगुड नेक्स्ट मैंने लिखा आउसे अवरत क्या लिखाए आउसे एउरत ऑउसे औरत से पहले क्या आता है ऊसे Seems ओकली क्या आता है ओसे ओकली एस वेरी गूड देखो बच्चों आज हमने पहला वर्ण लिखा ना क्या लिखा है आ से आम से पहले क्या आता है ऐसे अनार बड़ी इसे एक से पहले क्या आता है छोटी इसे इमली बड़े उसे उन से पहले क्या आता है बड़े उसे उल्लू से पहले क्या आता है छोटे उसे उन आई से आइनक से पहले क्या आता है एसे एडी और उसे औरत से पहले क्या आता है और उसे ओकली यस बच्चो अभी हमने पहले का वर्ड लिखना था अब हम बाद का वर्ड लिखेंगे देखो कैसे जैसे मैंने या कैसे कबूतर लिखा है कैसे कबूतर के बाद क्या आता है खैसे खरगोस, मैं यहां क्या लिखूँगी, खैसे खरगोस, क्या लिखूँगी, खैसे खरगोस, yes, very good, next मैंने लिखा है, डैसे डमरू, क्या लिखा है, डैसे डमरू, क्या लिखा है, डैसे डमरू के बाद में क्या आता है, डैसे धक्कन, yes, very good, next मैंने लिखा है, फैसे फल फैसे फल के बाद में क्या आता है बैसे बकरी फिर मैंने लिखा है रह से रत क्या लिखा है रह से रत रह से रत के बाद में क्या आता है लह से लट्टू क्या आता है लह से लट्टू नेक्स्ट मैंने लिखा है शैसे शटकॉन शैसे सटकॉन सटकॉन के बाद में क्या आता है सैसे सपेरा क्या आता है सैसे सपेरा यहाँ से रिपीट देखो बाद के वर्ण लिखने दे कैसे कबूतर के बाद में क्या आता है खैसे खरगोस डैसे डमरू के बाद में क्या आता है डैसे ढकन फैसे फल के बाद में क्या आता है बैसे बकरी क्या आता है बैसे बकरी रैसे रत के बाद में क्या आता है लैसे लट्टू क्या आता है लैसे लट्टू शैसे शटकॉन के बाद में क्या आता है शैसे सपेरा क्या आता है शैसे सटकॉन के बाद में शैसे सपेरा ओके बच्चों जैसा अभी हमने देखा कि पहले मैंने पहले वर्ण लिखना था पहले वर्ण लिखना सिखा है फिर मैंने बाद का वर्ण लिखना सिखा है अब मेरा है दो वर्णों के बीच दो वर्णों के बीच का वर्ण लिखना है हमें जैसे मैंने कह लिखा है और कह उत्तर कैसे खर्गोस, कैसे गंबला, तो यहां क्या आएगा, कैसे खर्गोस, यास, वेरी गोड, कैसे खर्गोस, नेक्स है, चैसे चमच, जैसे जहाज, जैसे जहाज, तो क्या होगा, चैसे जमच, छैसे चाता, जैसे जहाज, तो हम यहां क्या लिखेंगे, छैसे चाता, that's good नेक्स क्या है तैसे तमाटर डैसे डमरू हम क्या लिखेंगे तैसे तमाटर ठैसे ठठेरा डैसे डमरू तो हम यहां क्या लिखेंगे तैसे ठठेरा यस वेरी गूड नेक्स क्या है तैसे तरबूज क्या है तैसे तरबूज दैसे दवात तेसे दवाद, तो हम क्या लिखेंगे? तेसे तरबूज, थैसे थरमस, क्या लिखेंगे? तेसे थरमस, देसे दवाद. तो हम यहां लिखेंगे थैसे थरमस. Yes. Very good. आप सब को आते हैं. वेंज़न. Yes. next क्या है पैसे पतंग फिर मैंने लिखा बैसे बकरी अब हम यहां क्या लिखेंगे तो देखते हैं पैसे पतंग फैसे फल बैसे बकरी तो हम यहां क्या लिखेंगे फैसे फल very good next क्या है हमारा यहसे जग्य यहसे लट्टू यहसे लट्टू हम क्या लिखेंगे यहसे यग्य रहत क्या लिखेंगे रैसे रद लसे लट्टू yes very good next क्या हमारा शैसे सटकॉन है से हल क्या लिखाइ मैंने शैसे सटकॉन सैसे सटकॉन के बाद क्या आता है बच्छो yes very good तो रिपीट देखो बच्छे दो वर्णों के शब मैंने बीच के वर्ण लिखे हैं दो वर्ण आगे की और पीछे का लिखा है बीच का हमें लिखना था तो हम रिपीट करेंगे थर्मस दैसे दवाद पैसे पतंग फैसे फल बैसे बकरी यैसे यग्य रैसे रत लैसे लट्टू शैशे शटकॉन शैशे सपीरा हैसे हाती थेंक यू